उनको चुनाव के परिणाम आएंगे लेकिन इससे पहले जो रुझान सामने आ रहे हैं उससे बीजेपी की नींद उड़ गई है दीवी लाइव इलेक्ट लाइन के सर्वे में बीजेपी के हाथ से सत्ता फिसलती दिखाई दे रही है चुनाव में बीजेपी को अपने सहयोगियों के साथ 215-245 सीट मिलते दिख रही है जबकि इंडिया गटवंधन को 260-290 सीटे मिलने की उमीद है अगर बात बीजेपी के सीटों की करें तो बीजेपी को 195-215 सीट मिल सकती है जबकि बीजेपी के सहयोगी दलों को 20-30 सीट मिलने की उमीद है बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी तो बनती दिख रही है लेकिन अपने सहयोगियों के साथ भी उसे बहुमत मिलता नहीं दिख रहा है इंडिया को 260-290 सीट मिल सकती है जिसमें से कॉंग्रिस को 115-135 और उसके सहयोगियों को 140-160 सीट मिलने की उमीद है तो दूसरी तरफ अन्य के खाते में 28-48 सीट जाती दिख रही है अगर बड़े राजियों की बात करें तो यूपी में इंडिया को 46-48 और इंडिया गटवंधन को 32-34 सीट मिलती दिखाए दे रही है पशे मंगाल में बीजेपी को 11-13 तो इंडिया को 29-31 सीट मिलने की उमीद है राजिस्थान में बीजेपी को 17-19 तो इंडिया को 6-8 सीट मिलती दिख रही है जबकि बिहार में इंडिया को 14-16 तो इंडिया को 24-26 सीट महराश्ट में इंडिया को 28-20 सीटे और इंडिया को 28-30 सीटे मिल सकती है मध्यप्रदेश में बीजेपी को 24 से 26 और कॉंग्रिस को 3 से 5 सीट मिल सकती है इंडिया गटबंधन पंचाब केरल की सभी सीटे जीटे वे दिखाई दे रहा है तो तमिलनाडू में भी एंडिये का खाता खुलता नहीं दिख रहा इंडिया गटबंधन देश के 5 बड़े राजियों में यूपी को छोड़कर बाकी के 5 राजियों में एंडिये पर भारी पड़ा है यूपी में एंडिये तो महराश्ट्र तमिलनाडू बिहार और बंगाल में इंडिया गटबंधन भारी पड़ता दिखाई दे रहा है जिसके बाद दावा की अचारा है कि 4 जून को देश में इंडिया गटवन्धन की सरकार बन रही है